प्रिफाइन्ड होते होते हम थोड़े अच्छे मनुष्य बन गए हैं या फिर बिगड़ गए हैं लेकिन यह वैग्यानिक भी बोलते हैं कि यह मनुष्य कभी जैली फिस से प्रारंब हुआ है जैली फिस जो पंपिंग करती है अपना हार्ट जैस पंपिंग करता है बोलता है यह मनुष्य वाई से शुरू हुआ है यह मनुष्य की फाउंडेशन जैली फिस से है अनुभावी वैग्यानिक बोलते हैं लेकि शास्तर तो पहले से ही बोलते हैं कि बड़े भाग से मिला है मनुष्ट का शरीव तरह तरह की योनियों में हम बटके हैं और आप यह नहीं समझना कि यह जो मरमर के जो जा रहे हैं यह सभी वापिस मनुष्टी बन जाएंगे नहीं, कोई जानवर बन रहा है जाकर के अपने कर्मों के अंसार वापिस गिर जाते हैं जानवरों में फिर यह चक्कर लगाते हैं इदर उदर जानवरों को होश नहीं है इतनी बुद्धी नहीं है उनकी पास सोचनी की शक्ती नहीं है तो इसलिए वो जानवर के यौनियों में इदर उदर लुड़क पुड़क होते डोलते हैं कभी भेडिया बनते हैं वॉल्फ कभी सिंग बन जाते हैं बड़ी मांस खाने की आदत डाली जिंदगी बर तो सिंग चांस देती है प्रकरती जाओ बच्चा सिंग बन जाओ खूब खाना एक एक दिन में चालिस चालिस किलो चालिस किलो मांस एक बार में सिंग खा लेता है चाहिए वो दूसरे दिन नहीं खा है लिए एक बार में उखा लेता है पूरी दिन चालिस किलो खूब खाना अभी अभ्यास किया ना कर रहा है समाज जहां भी जाओगे हाथों में मांस अंडे मांस मुर्गे मचन सुवर गाय बीफ हर एक दुकानों पर बड़े-बड़े इस्टोर हैं यहां न्युवार्क में देखता हूं वहां जाईए कभी सटर्डे संडे को बड़े-बड़े दुकार इस्टोर्स पर जहां पर इस चीज़े अवेलेबल हैं हर एक आदमी ऐसा इसका मांस है क्या खारणे फिर चीलों में कवों में और मनुष में क्या बेद रह गया वो भी मांस के उपर ही नजर रखते हैं मनुष समाज ने भी मांस के उपर ही अपनी नजर ठिका दिये और सब जगे से ध्यान अटा दिया कि मांस काओ अच्छा अच्छा कुकिंग करो और शाराप पीओ मस्तरो फिर तोड़ा गदा बोश तो डोलां पड़ेगा नौकरी ओकरी तो करनी पड़ेगी काम तो करना पड़ेग दफतर तो खोलना पड़ेगा लिए ये काम मत चुको और उस्वाद के लिए ही एक गुलाम बना रहता है जिंदगी पर इसी स्वाद को पूरा करने के लिए और तरह तरह के जूट वोलेगा पाप करेगा बेहिमानी करेगा दोका देगा बैमन श्यता सा देगा इसी काम के लिए खाना पीना सोना बैमे तुन निद्रा आहार शास्त्र कहते हैं कि ये ये प्रतेक जीव में भी होता है बैमे तुन निद्रा और आहार भोजन लिन मनुष्य को भगवान ने इतनी हायस्त सोचने की शक्ति दिये कि कम से कम अपना आहार तो शुद करके खाए और इसे तरक्य है आहार शुदी सत्व शुद्दो सत्व शुद्दी धुरुस्मरती इसमरती लबदे सर्वग्रंतिन सारे भर्रम के गाँने कि खुल जाती हैं शुद्द आहार जिसका होता है भर्रम निवारन हो जाते हैं उसकी जीवन में वो इस पश्ट देखने लगता है कि बुरा क्या है और भला क्या है केवल आहार शुद्ध करने से और समाद चूक जाता है इन बातों से शास्त्रों में सरदा नहीं भगवान गुना कारते हैं और भोग विलाशों के लिए कुछ भी करते हैं तो फिर अंदकार में जीवन हो जाता है नहीं यूटर्न ले लेना चाहिए समाज को दिशा परिवर्तन कर देनी चाहिए तब सुख संब्रिद्धी हाथ में लगेगी उससे पहले नहीं आहर के अंदर सारी सीक्रेट्स हैं यह पंचकोसी यात्रा है आहर की पंचकोस त्यार करता है आहर शास्तर तो कहते हैं अन से ही अन के माध्यम से ही और यह आत्मा एक दूसरे माता पिता के गर्बस्त में चली आती है सत्य है आहर फाउंडेशन है कैसे जीवन होगा आपका आहर की बिना यह तो फाउंडेशन है संसार का आहर यह फाउंडेशन की बात की जा रही है कि आपका foundation कैसे हुआ है उस हिसाब से आपका जीवन चलेगा लिए उन्हों foundation में भी आप correction कर सकते हैं foundation आपने चाहे गलत किया हो लिए आप सुधार कर सकते हैं U-turn ले सकते हैं चाहे माता पिताओं कि मैं अदिम से गलत foundation हो गया या समाज society के कारण से कुछ गलत मार्ग में भटक गए लेकिन कोई संतों के शब्दों पर विश्वास हो सरदा हो या शास्तरों में सरदा हो तो आप ये गलत मार्ग को छोड़ दीजिए ये दुख का कारण बनेगा और सत मार्ग पर आ जाईए आपके जीवन के रत को सत पत पर लाईए तभी आपको सुख मिलेगा तभी आपकी आयू लंबी होगी आयू सत बुद्धी डवलप होगी आयू सत बलारोग्या सुख प्रीती विवर्दना इनका इनमें बृद्धी होगी विवर्दना मींस बृद्धी होना विकास होना आपकी बुद्धी का विकास होगा आयू का विकास होगा स्वास्त का विकास होगा प्रीती का विकास होगा प्रीती के फूल लगेंगे आपके बगीचे में इरदे रूपी बगीचे में प्रेम के जरने फूटेंगे जब आपका आर शुद्ध होगा प्रेम मई होगा, प्रेम से पकाया होगा, इमानदारी से कमाया होगा शाकाहारी होगा और प्रभू को और अर्पन किया होगा कि आओ मेरे प्रभू आपने मुझे सब कुछ दिया निहाल कर दिया सुन्दर नेतर दिये बुद्धी दिये और शुद्ध भोजन दिया सुन्दर गेहूं बास्मुती राई सुन्दर दाल सबजिया चटपड़, सब कुछ है, कोई कमी नहीं, रश युक्त हैं, घी दूद मलाई, दही, दही कितनी अच्छी, अम्रित हैं, दही, दूद, घी, गेहूं, चावल, सबजियां, फ्रूट, ड्राइफ फ्रूट, नाना प्रकार के भिंजन, शाकाहारी के अंदर, शाकाहार भोजन में हैं, उनको ग्रेण कीजिए, ये आपकी सबसे स्रेष्ट बुद्धी का सूचक है, कि आप बुद्धी मान हैं, यू आरे वाइज में, वेगाम ए वेजिटेरियन परसंग, ओभवान ये गीता में प्रेणा देते हैं समाज को, आयो सत्त बला रूग्य सुख प्रीती विवर्दना, रश्याह इसनिकदाह, इस्तिराह, रिद्या, आहारा सात्विक प्रिया, तो साथ्विक नहीं हो आज तो बन जाओगे लिन बनोगे तो आहार के माध्यम से ही साथ्विक हो वो भी आहार के माध्यम से ही आप साथ्विक इस तर पर आए है और तो कोई जरिया नहीं है आपकी पंच कोशी यात्रा अन है आपका शरीर अन है प्रान वायू अन है, मनों में कोश है, अन से ही मनों में कोश है, ज्ञान में कोश है, विज्ञान में कोश है, और उसके परे आप आत्मा है, सचिदानन्द तो अपने जो परकोटे हैं पांच, जिनको पंच कोश कहा है, इन परकोटों को सतोगुणी बनाएं, शुद्ध बनाएं, आपका शरीर सतोगुण में रहना चाहिए, आपका बलड, सीमन सतोगुण होना चाहिए, आपकी प्रानवायू सतोगुण चलनी चाहिए, सतोगुण म ने शुद्ध कर्म होते हैं आपका मन बुद्धि ऐनकार चित्त के विचार ये सब सतो वोनी चाहिए तो ये तब को adventures सतोगुन में जब आहार सतोगुनी करेंगे सतोगुनी व्यक्ति को भी रजोगुणी आहार डुबो देता है सतोगुणी बना देता है मेरा मतलब तात पर यह कहने का तमोगुणी आहार ग्रेन करोगे तो आप कितने भी सतोगुणी हो गिर जाओगे तमोगुण मा आ जाओगे चाहे महत्मा हो या ब्राह्मन हो या और कोई सादू पुरुस हो या बड़ी योगी पुरुस हो आप आहार जब बिगाड रहे हो तो आप सब बिगड जागा आपका सारा सारे ब्रश्ट, बुद्धी ब्रश्ट, मन ब्रश्ट आहार के उपर बहुत डिपेंड करता है आप से प्रार्तना है आप सही करें, शुद्ध आहार करें आपके किचन शुद्ध हो लाग बोलें डॉक्टर डॉक्टर तो जो करेगा वो ही तो बोलेगा डॉक्टरों ने अपना शरीर जब सतोगुनी नहीं बनाया डॉलप किया तो आपको कैसे वो सतोगुनी चीज़ बतलाएगा कोई अच्छे बैद से परहमर्श करेंगे तो आपको सत्थ पत को बतलाए सतोगुनी सत्थ शब्दी बोल रहा है कि सत्थ पत यही सत्थ है सत्थ गुन यह गुन सत्थ है इस गुन से ही इस quality से ही आप छलांग मार सकते हैं eternity की और vacunt की और और कोई जर्या नहीं रजगुन है रज यानि मिट्टी ये मिट्टी में मिलाएगा इदर ही बार बार इदर ही जन्मोगे इदर ही मरोगे इदर ही जन्मोगे इदर ही मरोगे इसका नाम रज है, रज मानी मिट्टी, रजगुन, रजगुन, पिर तम यानी अंदकार, यह हमेशा जनम जनम तुमको अंदेरे में, जैसे अंदेरे में जैसे कौकरोचेज रहती हैं, चुये रहती हैं, जितना अंदकार होगा उतने इंसेक्ट्स जादा होंगे, ऐसे ही सत्वगुन के लिए, सत्वगुनी आर कीजिए, रजगुनी आर का वरणन भगवान सरी कृष्ण नहीं आपर किया है, कट्व अमल लवनाति उष्ण तिक्ष्ण विदाहिना, आहारा, राजास सेष्टा, दुख शोका मैं प्रदा, अभी देखिए, सैकंड नमबर है, रज रजगुनी व्यक्ति जो होते हैं, उनको रजगुनी आहारी प्रिये लगता है, क्योंको उन्होंने रजगुनी बना लिया है, अपनी बिचारदारा को, अपनी सुभाव को, अपनी नेचर को, अपनी बुद्धी को, तो उनको रजगुनी आहारी पसंद आएगा, इसमें क अमल कहते हैं कट्व अमल लवनात उष्ण तीक्ष्ण विदाही नहां अमल यानि खट्टे कडवे खट्टे तीक्ष्ण विदाही नहां जो जलन पैदा करते हैं तीक्ष्ण तीक्ष्ण ज्यादा मिर्ची मसाले भरे हैं रूक्ष्ण रूक्ष्ण जिनमें कोई प्रेम नहीं है रूक्ष्ण प्रेम भरे हिर्दे से कोई शिकार करता है कि हिर्दे में प्रेम भराओ और शिकार कियाओ बड़ा रूखा हिर्दे चाहिए शिकार करने के लिए एक चिडिया को मारने के लिए बड़ा रूखा सा हिर्दे चाहिए तब ये शिकार होता है ये रूखा सिकार इसे प्रेम नहीं होता प्रेम बरा इर्दे, शिकार नहीं कर सकता शिकार करने से पहले इर्दे को रूखा बनाना पड़ता है जो यह आपका व्योहार किसी के साथ में रूखा होता है मूँ फिर के निकल जाते हैं, थोड़ा मूँ फुला लेते हैं आखे ठीड़ी कर लेते हैं, तर इर लेते हैं, कि नहीं बात करने ही, निकल चलो जाए, रूखा सा सुभाव दिखाते हैं, रूखा भी होवार करते हैं, ऐसे रूखा हरदे चाहिए, कुछ वाइलेंटी फूड अरजित करने के लिए, वहर इतनी संदर पंची होता है, कैसे मा इतने सुन्दर बन में हिरन होते हैं, उनके बच्चे होते हैं, घास खाते हैं, किसी को नुकसान नहीं करते हैं, सताते हैं। शेकारी से हिरन क्या प्रेम करेगा? वो भी रूखा हो जाता है। मोर नास्ता है उसी के सामने, जो उसका प्रेम ही होता है, जो प्रेम की नजर से उसे देखता है। मारने की दृष्टी से कोई देखता है, उसके सामने कैसे हैं? नहीं, तीके, चटपटे, मांस, इत्यादी, भोजन, नहीं करना चाहिए। रजोगुन में यह जादा होता है, तमोगुन में तो बिलकुली निमने श्तर पर होता है, सड़ा गड़ा बासी, सब कुछ होता है। देखा यह तो तमोगुन का यह उंचा सिरा जो है, यह रजोगुन है। और तमोगुन का नीचला सिरा है, वो तमोगुन है। कहें रजोगुन का जो नीचे का भाग है उसको तमोगुन बोला है और रजोगुन के उंचे सिरे को रजोगुन बोला है रजोगुण तमुगुण से बाहर निकलेंगे तब ही आपको वरना रजोगुण में तो दुख है शोक है चिंता है फिकर और बीमारिया है दुख शोका मैं आमे वानी बीमारी परदा यानी परदान करने वाले होते हैं ये भोजन कड़वे क्या है शराब कड़वी है ज्यादा कड़वे नमक वगरा खा रहे हैं साल्टी ब्लड प्रेसर हो रहा है शराब है ये कड़वे तमबा कुँ है तमबा कुँ मीटी होती है कड़वी होती है, उल्टी आ जाए, अमल है, अमल भी कड़वी होती है, भहत कड़वी होती है, खाएंगे तो खाई नहीं जाए इतनी कड़वी होती है, सारे ब्लड को कड़वा कर देती है, यह सब रजोगुन तमुगुन है, गट्रू अमल लवनाति उश्ण तीक्ष्ण विदाईना आहारा राजस सेष्टा दुख शोक आमे प्रदा ये राजसों को प्रिय आहर जो है ये राजसी आहर ये दुख और शोक यानि चिंताएं और दुख और आमाई आमे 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 यानि भीमारी ये बीमारी को देने वाले हैं आपको सिख करने वाले हैं मन को, मस्तिस को, विचारों को, बुद्धी को, शरीर को सिख कर देंगे, बीमार कर देंगे इसलिए रजोगुनी समाज भी दुखी है, बीमार है और चिंता ख्रस्त है